नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे justdial के बारे में। justdial के बारे में काफ़ी सारे फ्रेंड्स का क्वेरी आ रहा था कि ये स्टॉक में हमने पोजीशन बना के रखे हुए हैं, तो अभी ये स्टॉक में कुछ चाल अभी तक नहीं आया है, तो ये स्टॉक में हमें निकल जाना चाहिए या तो फिर होल्ड करना चाहिए। इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको एक बार जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आपने इस चैनल पर विजिट किए हैं, चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं video without wasting time. Friends, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे justdial के बारे में, तो justdial में ये जो कंपनी है 4000 करोड़ का मार्केट कैप है, 4700 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये इस कंपनी में अगर हम बात करेंगे, स्टॉक का पी अभी 67 पे है और ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। अगर कंपनी के बारे में अगर डेट टू इक्विटी रेशियो अगर हम देखते हैं, यहाँ पे 0.02 का डेट टू इक्विटी रेशियो है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। स्टॉक का अगर ऑल टाइम हाई की हम बात करेंगे तो 1895 स्टॉक का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है अभी 566 के पास में। इसी में अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग के बारे में, 77.6% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है। अगर हम प्रमोटर प्लेज के बारे में बात करेंगे, 13% प्रमोटर प्लेज भी देखने को मिल रहा है। फ्रेंड्स, इस हिसाब से अगर कंपनी का अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में, फ्रेंड्स अगर क्वार्टरली रिजल्ट हम देखते हैं तो यहाँ पे 167 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे तो 22 करोड़ का नेट प्रॉफिट भी देखने को मिला है। और अगर बिफोर ऑन टैक्स की बात करेंगे तो यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करेंगे तो 20 करोड़ का यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे ओनली 71 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम सेल्स की बात करेंगे तो 647 करोड़ का सेल्स भी देखने को मिला है। तो यहाँ पे स्टॉक में जिस हिसाब से तेजी यहाँ पे देखने को मिला था, यहाँ पे एक भारी एक तेजी देखने को मिला था स्टॉक में, ठीक है। तो यहाँ पे जिस हिसाब से तेजी देखने को मिला था, यहाँ पे काफी सारे फ्रेंड्स ने पोजीशन बनाए हुए तो वो अभी फंसे हुए। मैंने भी इसमें पोजीशन बनाया हुआ है, लेकिन काफी सारे फ्रेंड्स का ये बोलना है कि आप तो शायद सेल करके निकल गए होंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको बताऊंगा मैं क्या करने वाला हूँ, क्या स्टेप लेने वाला हूँ, इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको। इस हिसाब से अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे बैलेंस शीट जाके देखते हैं, कंपनी के पास में रिजर्व है, सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं। 3400 करोड़ का कंपनी के पास में रिजर्व भी देखने को मिल रहा है। उसी के साथ में अगर हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, 77.64% प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, एफआई के पास में यहाँ पे 3% का होल्डिंग है, डीआई के पास में 4.86% का होल्डिंग है और पब्लिक के पास में 14.28% का होल्डिंग देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे प्रमोटर कौन है, मेन प्रमोटर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे रिलायंस रिटेल यहाँ पे मेन प्रमोटर है। तो इस चीज को अगर आप देखेंगे तो रिलायंस रिटेल का पेरेंट्स कंपनी कौन है, रिलायंस इंडस्ट्रीज है। फ्रेंड्स, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतना ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे कंपनी के बारे में, कंपनी में कोई इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये स्मॉल कैप स्टॉक है, जिस हिसाब से करेक्शन वहाँ पे हुआ है ना, तो यहाँ पे जो लेवल हमने चर्चा किया था वीडियो में, क्योंकि मैंने बहुत सारा वीडियो पोस्ट किया हुआ है तो वहाँ पे भी मैंने लेवल का चर्चा किया था, आपने जरूर देखा होगा।
हर एक वीडियो का आप देखिए तो वहाँ पे लेवल की जो बात होती है ना, मैं हमेशा कोई ऐसा एक लेवल बोल देता हूँ, उसके बाद में ऐसा नहीं कि मार्केट में करेक्शन आ गया तो मैं इमीडिएटली वहाँ पे पलट जाऊंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने किसी भी वीडियो में कोई भी टाइम पे Technical Chart पैटर्न पे अगर किसी भी target को बोला हूं ना फ्रेंड्स, तो वो target जरूर अचीव होगा, भले इमीडिएटली target अचीव नहीं होगा लेकिन सुनर और लेटर वो target जरूर अचीव हो जाएगा, क्योंकि हमने टेक्निकल को उस हिसाब से स्टडी करके मैंने आपको बताया है फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारा स्टॉक के बारे में हमने चर्चा किया है, लेकिन वहाँ पे बहुत बढ़िया सा चाल आज के दिन में भी देखने को मिला है। मैंने हिंदुस्तान यूनिलीवर में मैंने आपको बहुत दिन पहले बताया था कि वहाँ पे बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी वहाँ पे बाय कर सकते हैं, और जिन्होंने अपना पोर्टफोलियो में लिए हैं तो उनको जबरदस्त तरीके से आज के दिन में मैं तेजी देखने को मिला। और उसी के साथ में बाजाज फिनसर्व, बाजाज फाइनेंस, ये सब कंपनी में ना बहुत बढ़िया सा आज के दिन में परफॉर्म हुआ है। तो ऐसा अगर अच्छा स्टॉक को अगर हम सही टाइम पे बाय करते हैं ना, अगर अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं, तो जरूर एक दिन अपना तेजी आएगा और जबरदस्त तरीके से प्रॉफिट होगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो अभी के अगर हम बात करेंगे यहाँ पे justdial के बारे में, तो आज के दिन में अगर हम देखते हैं यहाँ पे justdial के स्टॉक में, तो इसका जो 52 वीक लो है, 520 52 वीक का लो है, तो यहाँ पे जून ट्वेंटी के दिन में देखने को मिला था। अगर हम अभी देखेंगे 52 वीक लो के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है 567 के पास में। आज के दिन में यहाँ पे स्टॉक जो ट्रेडिंग हुआ है one lakh seventy eight thousand quantity trading हुआ है। यहाँ पे जो डिलीवरी उठाया गया है तो अप्रोक्सीमेटली 40,000 क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 22% का डिलीवरी फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे आज के दिन में निफ्टी जबरदस्त तरीके से तेजी देखने को मिला इंडाइसेस में, तो यहाँ पे 1.13% का तेजी इंडेक्स में देखने को मिला था, जो कि 15,990 के पास में क्लोजिंग देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे यहाँ पे justdial के स्टॉक में, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक जबरदस्त तरीके से तेजी देखने को मिला था। 273 का स्टॉक यहाँ पे एक, एक साल के अंदर में, यहाँ पे एक डेढ़ साल के अंदर में तो यहाँ पे 4 टाइम्स रिटर्न दे चुका था। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि स्टॉक 2000 प्राइस भी तोड़ देगा, उस टाइम पे काफी सारे कमेंट भी करके बता रहे थे, लेकिन जिस टाइम पे फिर करेक्शन आएगा ना, उस टाइम पे सबका भरोसा टूट गया कि नहीं अभी स्टॉक तो नीचे ही जाने वाला है। फ्रेंड्स देखिए, मैं अभी एक चीज बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, कंपनी के हिसाब से हमने जिसे बात किया, कंपनी बहुत बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है और रिलायंस रिटेल यहाँ पे प्रमोटर है, और इस हिसाब से promoter pledge only, only 13% promoter pledge है, और प्रमोटर होल्डिंग कितना है, 77% का प्रमोटर होल्डिंग है। कंपनी है कि सेल्स भी कंपनी का बहुत बढ़िया सा है, इंप्रूव है, सेल्स तो कर रहा है कंपनी, उसी के साथ में प्रॉफिट भी है। तो ये सारे पैरामीटर को अगर हम किसी भी स्टॉक में देख के अगर लेते हैं ना, किसी एक दो क्वार्टर में कंपनी का रिजल्ट अगर सही नहीं आता है तो इमीडिएटली हमें रिएक्ट नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से, हमें बिल्कुल पेशेंस के साथ में होल्ड करना चाहिए। फ्रेंड्स इसमें अगर आप पोजीशन बनाए हुए हैं, अगर आप इसमें प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं, आपको पहला target यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए मेरे हिसाब से।
जो कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। अगर आप ये चीज़ को नोटिस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे कैंडल इस सेम लेवल पे बना हुआ है, तो यहाँ पे भी एक बार मेजर रेजिस्टेंस है। तो मेजर रेजिस्टेंस तक अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे कितना परसेंटेज का प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, जो कि यहाँ से सीधा सीधा एक sixty four percent, sixty five percentage का एक प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, जो कि 933 का लेवल तक अगर हम इस स्टॉक में पोजीशन बना के रखते हैं तो। फ्रेंड्स, लेकिन मैंने जो इसमें पोजीशन बनाया हुआ है, मैंने आपको पहले भी, भी बताया हुआ है, मेरा जो इसमें पोजीशन है, मैं यहाँ पे इस लेवल तक ये पोजीशन को कैरी करके लेके चलूंगा, जो कि ये लेवल है, ठीक है। तो मैं बिल्कुल यहाँ पे 1125 का लेवल तक लेके चलूंगा और वहाँ तक का अगर हम target की अभी हम मेजर करेंगे तो यहाँ से लेके वहाँ तक का जो एक target है तो 100% का गेन का मेरा बिल्कुल प्रोबेबिलिटी है। ये स्टॉक में 100% का गेन मिल सकता है। हो सकता है इसमें हमें एक साल होल्ड करना पड़ जाए, हो सकता है डेढ़ साल भी होल्ड करना पड़ जाए, लेकिन मैं यहाँ पे 1125 target तक अभी भी मेरा target अभी भी वही इंटैक्ट है, तो वो target के लिए मैं अभी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। अभी भी इसमें मैंने कोई पोजीशन इसमें होल्ड करके रखा हुआ है, इसमें मैंने एवरेजिंग नहीं किया हूँ, क्योंकि मैंने हमेशा कोई भी स्टॉक में बाय करता हूँ तो उसमें मेरा थ्री परसेंटेज का होल्डिंग होता है, ठीक है। तो उसी हिसाब से मैं किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाता हूँ। मैं भी फ्रेंड्स आपको वही सजेस्ट करूंगा, आप किसी भी स्टॉक में पोजीशन कर रहे हैं, पोजीशन बना रहे हैं, तो मैक्सिमम आप थ्री परसेंट तक का अपना स्टॉक में, किसी भी स्टॉक में एक स्टॉक में पोजीशन बनाइए, पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखिए। अगर एवरेजिंग करना पड़ जाए तो, और जो टॉप टू परसेंट आपका बैलेंस है तो आप मार्केट में जैसे फॉल होता है तो उस टाइम पे दस पंद्रह परसेंट आपका अगर पोर्टफोलियो में वो स्टॉक में नेगेटिव आ गया तो उस टाइम पे आप बाय कर सकते हैं, अपना टेक्निकल बेसिस के हिसाब से आप बाय कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो लेकिन किसी भी स्टॉक में बाय करने के बाद में आप सोचेंगे कि स्टॉक नीचे नहीं जाएगा, ऐसा बिल्कुल होता नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। इवेंचुअली आपको उस स्टॉक को होल्ड करना पड़ेगा, अपना target, जिस target को आपने target के लिए लिया हुआ है वो target के लिए आपको होल्ड करना पड़ेगा, ठीक है। ये जो इनिशियली लॉस दिखाता है अपना पोर्टफोलियो में, ये चीज़ को अगर हम आप अगर समझ के अपना पोर्टफोलियो में किसी भी स्टॉक को होल्ड करते हैं तो आपको ज़बरदस्त तरीके से प्रॉफिट होगा फ्रेंड्स। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि प्रॉफिट नहीं होगा, क्योंकि ये मुझे पता है stock market में हमेशा के लिए बुल रन नहीं होता है, कभी कंसोलिडेशन जोन चलता है, सिक्स मंथ्स एक साल के लिए चल सकता है, लेकिन उस टाइम पे हमें अकुमुलेशन करना है, उस टाइम पे बाय करना है, हमारे पास में जो सरप्लस मनी है हमें इन्वेस्ट करना है, तो ही हमें आगे आने वाले टाइम पे बहुत बढ़िया सा मुनाफा हो सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से आप देख लीजिए अपना जो जो स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में लेके चले तो वो स्टॉक ठीक है कि ठीक नहीं है, उसका एक बार जरूर आप एनालिसिस देख लीजिए, स्टॉक सही है कि नहीं है, वो चीज़ को आपको जरूर यहाँ से स्टडी करना चाहिए, ठीक है। कैसे हम स्टॉक को अच्छे से स्टॉक को पिक करते हैं, हम्म, कौन से target तक हम होल्ड करते हैं, ये सारे वीडियो को देखिए, समझिए। जब समझ जाएंगे ना तो फिर stock market में आपको बिल्कुल लॉस भी नहीं होगा, ठीक है। अगर फिर भी अगर आपको कुछ डाउट है, अगर पोर्टफोलियो में पोर्टफोलियो मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, या तो फिर stock market में न्यू है, लॉस हो रहा है, तो ये सारे चीज़ को कैसे लॉस को अवॉइड करना है, कैसे कंसिस्टेंटली प्रॉफिट गेन करना है, साल में तीस परसेंट चालीस परसेंट कैसे गेन करना है, ढाई साल तीन साल में कैसे पोर्टफोलियो को हंड्रेड परसेंट गेन में लेकर आना है, ये अगर सारी चीज़ सीखना चाहते हैं आप मेरे साथ में व्हाट्सअप नंबर में कनेक्ट कर सकते हैं, मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं। तो मैं अपना पोर्टफोलियो में जो जो स्टॉक बाय करके चलता हूँ उस टाइम पे मैं आपको भी सजेस्ट करूंगा, तो उस हिसाब से आप उस स्टॉक को लेके चल सकते हैं, ठीक है। लेकिन कोई भी स्टॉक बाय करने से पहले आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, तो उसी बेसिस पे आपको स्टॉक में बाय और सेलिंग का पोजीशन बनाना चाहिए फ्रेंड्स। अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।